मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले का भानपुरा क्षेत्र धार्मिक, प्राकृतिक, ऐतिहासिक स्थलों में अपनी एक अलग ही पहचान रखता है। इन्हीं में से एक ऐतिहासिक स्थल भानपुरा से लगभग 22 किलोमीटर दूर नावली गांव के पास अरावली पर्वत की सुरम्य भूमि में स्थित प्राकृतिक छटा से परिपूर्ण यह स्थान तक्षकेश्वर महादेव, ताखाजी व ताखेश्वर जी आदि नामों से प्रसिद्ध है। यहाँ एक प्राकृतिक भव्य जलप्रपात और पवित्र गहरा जलकुंड है। यह नागों के राजा तक्षक और आयुर्वेद के जनक धन्वंतरी का स्थान है। यहाँ बारहवीं शताब्दी में बना हुआ एक पौराणिक व ऐतिहासिक ताखाजी का मंदिर है। झरने का पानी गिरकर एक विशाल कुंड का निर्माण करता है। स्थानीय लोगों के अनुसार इस जलकुंड की गहराई आज तक पता नहीं चल पाई है। यह स्थान गंगा के समान पवित्र होने के कारण लोग यहाँ अस्थि विसर्जन भी करते हैं। पहाड़ों से विशाल झरना कुंड में गिरता है और कुंड से पानी एक नाले के रूप में बहता है, जो आगे जाकर एक नदी का रूप धारण कर लेता है। इस नदी का नाम ताकली नदी है, जो बहकर राजस्थान की ओर चली जाती है। एक गोमुख झरना भी यहाँ है। पहाड़ों के अंदर से निकलकर एक छोटी सी गर्म पानी की जलधारा गाय के मुख के समान पत्थर से निकलकर गिरती है, जिसमें स्नान से कई रोग ठीक हो जाते हैं। माना जाता है कि यह जलधारा कई जड़ी बूटियों से होकर गुजरती है, इसीलिए इसे पवित्र माना जाता है। आयुर्वेद के जनक धन्वंतरी का स्थान होने से यहाँ प्राकृतिक संसाधन और बेशकीमती दुर्लभ जड़ी बूटियों का भंडार है। कई जानकार लोग यहाँ आते हैं। पहले धन्वंतरी जी की पूजा करके फिर बूटियों की खोज कर ले जाते हैं। पुराणों में भी जिक्र है यहाँ का। पांडवों के वंशज व अर्जुन के पौत्र और अभिमन्यु और उत्तरा के पुत्र राजा परीक्षित जंगल में भटकते हुए प्यास से व्याकुल होकर ऋषि के आश्रम पहुंचते हैं। वह पानी मांगते हैं, लेकिन ऋषि ध्यान में तन्मय होने के कारण राजा की बात सुन नहीं पाते हैं, जिससे परीक्षित क्रोधित होकर पास में मरे हुए सर्प को ऋषि के गले में डाल देते हैं। जब ऋषि पुत्र श्रृंगी आकर दृश्य देखते हैं तो क्रोध के वशीभूत होकर परीक्षित को श्राप दे देते हैं कि सात दिन में तक्षक नाग के काटने से तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। इस पर राजा परीक्षित सात दिन के लिए अपने आप को सुरक्षित करने की कोशिश करते हैं। अग्रिम उपचार हेतु वैद्यराज धन्वंतरी जी, जिनको देखने मात्र से सर्प दंश ठीक होने का वरदान होता है, उनको बुलावा भेजते हैं। जब तक्षक को इस बारे में पता चलता है तो धन्वंतरी जी की परीक्षा लेने के लिए यहाँ आते हैं और एक पेड़ पर अपना विष डालते हैं। कुछ देर बाद वह पेड़ सूख जाता है। धन्वंतरी जी उस पेड़ की तरफ देखते हैं और उनके देखने से पेड़ वापस हरा भरा हो जाता है। अब तक्षक को विश्वास हो जाता है कि धन्वंतरी जी राजा परीक्षित को बचाने में सफल हो जाएंगे। उनको रोकने के लिए तक्षक धन्वंतरी जी के मार्ग में एक छड़ी बनकर गिर जाते हैं। धन्वंतरी जी रास्ते में पड़ी छड़ी को उठा लेते हैं। कुछ दूर चलने पर धन्वंतरी जी अपनी पीठ को उस छड़ी से खुजलाते हैं और उसी समय छड़ी सर्प बनकर धन्वंतरी जी को काट लेती है। धन्वंतरी जी अपनी पीठ को आंखों से देख नहीं पाते हैं, जिसके कारण वह तक्षक नाग के जहर के असर को कम नहीं कर पाते हैं। स्थानीय लोगों का मानना है कि धन्वंतरी जी उस समय से यहाँ जड़ी बूटी एवं औषधियों के देवता के रूप में यहाँ निवास करते हैं।
दसवीं शताब्दी में बने इस मंदिर में नागों के राजा तक्षक की एक प्रतिमा है, जिसमें ऊपर से रक्षा करने वाले सात सर्प की आकृति वाली प्रतिमा के साथ में उनके पुत्र व पत्नी को दर्शाया गया है और हाथ में एक नरमुंड दिखाया गया है। यह स्थान चमत्कारी होने के साथ ही प्रकृति से भी परिपूर्ण है। वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट एवं अन्य माध्यमों से ली गई है। इस वीडियो में दी गई जानकारी का उद्देश्य इस क्षेत्र से जुड़ी ऐतिहासिक जानकारी को आप तक पहुंचाना है, न कि इसका उद्देश्य किसी की भावना को ठेस पहुंचाना है। और हाँ, यदि आप भी तक्षकेश्वर महादेव व धन्वंतरी जी के दर्शन कर चुके हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। और ऐसी ही ऐतिहासिक जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दे। आगे भी चैनल के माध्यम से ऐतिहासिक जानकारी जान सके।